Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश को हम कैसे वन मंथ में टैकल करें ताकि मैं अपने स्कोर को इंग्लिश सेक्शन में मैक्सिमाइज़ कर लें। और साथ ही साथ इस वीडियो में ये देखेंगे कि previous year paper में किस तरह से इंग्लिश आई थी और उससे हमें इस ईयर के पेपर को किस तरह से उसके उसके हेल्प से इस ईयर के पेपर के इंग्लिश की प्रिपरेशन को कैसे right approach right right approach के साथ राइट डायरेक्शन प्रिपेयर करना चाहिए ताकि हम अपने स्कोर को मैक्सिमाइज़ कर सकते, कर सकें। यानी कि हम previous year paper की एनालिसिस भी देखेंगे, साथ ही साथ कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ना है इस ईयर के एग्ज़ाम के लिए उसको भी हम देखें, उसको भी देखेंगे और समझेंगे, ठीक है, ताकि हम अपने स्कोर को मैक्सिमाइज़ कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं without further delay, let get started.
कहते हैं कि लास्ट जो हमारा वन मंथ बचा है UPPCL EXECUTIVE ASSISTANT के लिए, तो उसके लिए हम कैसे इंग्लिश सेक्शन को प्रिपेयर करें ताकि हम मैक्स टू मैक्स स्कोर कर सकें और अपना सिलेक्शन इंश्योर कर सकें, श्योर कर सकें। तो सबसे पहले बार अगर हम इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमें ये डेफिनेटली पता होना चाहिए कि previous ईयर यानी जो पिछली बार एग्ज़ाम हुआ था उसमें इंग्लिश का लेवल कैसा था, उसमें कौन-कौन से टॉपिक से कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे, उसको, उसके बारे में हमें एकदम डेफिनेटली पता होना चाहिए। तो मैंने previous year paper की एनालिसिस की है, तो मैं आपको बताती हूँ कौन-कौन से टॉपिक से कैसे क्वेश्चन आए थे, साथ ही में कितने क्वेश्चन आए थे, उनका लेवल कैसा था, ईजी था, मॉडरेट था या हाई लेवल था। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले ये जो पैसेज आई थी, पैसेज जो आई थी वन टू फाइव क्वेश्चन आई थी और काफ़ी ईजी थी। अगर आप, आ, आप किसी भी मीडियम से हो, आप आराम से इस पैसेज को सॉल्व कर सकते हो। ये पैसेज काफ़ी इजी आई थी। सिनोनिम्स आए थे एट टू सेवन क्वेश्चन आए थे, इनका भी लेवल काफ़ी इजी था। एंटोनिम्स आए थे थ्री क्वेश्चन आए थे, इनका भी लेवल काफ़ी इजी था। सिनोनिम्स एंटोनिम्स में आपको मैं ये कहूँगी कि previous year paper देखने के बाद आपको हाई लेवल का बिल्कुल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ईजी टू मॉडरेट पढ़ने की ज़रूरत है। हाई लेवल के एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था जो कि हाई लेवल का हो, किसी को पता ना हो। एक, एक क्वेश्चन हो सकता है, बट एक दो क्वेश्चन हो सकता है, बट यहाँ पर लेवल बहुत ईजी है और आप ऑप्शन देख के भी एलिमिनेट कर सकते हो, ऑप्शन के हेल्प से भी इसको टिक कर सकते हो, आपको आंसर ना पता हो तो भी। वन वन सब्स्टिट्यूशन आया था, ये भी दो क्वेश्चन थे, इनका भी, इसका भी लेवल काफ़ी ईजी है। ईडियम एंड फ्रेजेस से एट टू नाइन क्वेश्चन थे, यानी कि जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है ये ईडियम फ्रेजेस से, और इनका लेवल ठीक ठाक था, मॉडरेट टू डिफिकल्ट था, ठीक है। एक क्वेश्चन ईजी था बट बाकी मॉडरेट डिफिकल्ट। और साथ में ईडियम फ्रेजेस किस तरह से पूछा गया है, जिसमें मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से पूछा है। आप जरा यहाँ देखो, ये क्वेश्चन दिया हुआ कि the bride family could not break the silence, break the ice with groom's relative. तो ये ब्रेक द आइस जो एक ईडियम है, इनका इसका मतलब होता है जैसे कि ब्रेक द आइस मतलब चुप्पी तोड़ना, ठीक है। तो यानी कि अगर कोई कॉन्वर्सेशन चल रहा है और उस कॉन्वर्सेशन सारे लोग, अ, सारे लोग, सारे लोग चुप हैं, तो अगर कोई पहले बोलता है तो वो क्या करता है, ब्रेक द आइस करता है। तो bride family could not break the ice the groom विथ ग्रूम्स रिलेटिव, यानी कि जो ब्राइड है यानी दुल्हन की जो फैमिली है वो चुप कुछ बोल नहीं रही है ग्रूम्स के रिलेटिव के साथ। क्यों क्यों नहीं बोल रही? जाहिर सी बात है इन जो इन्वायरमेंट होगा काफ़ी टेंस होगा, स्ट्रेस होगा, इसलिए नहीं बोल रही है। तो atmosphere between the two family was strained and tense, यानी कि काफ़ी तनावपूर्ण इस एटमॉस्फेयर ब्राइड की फैमिली और ग्रूम के रिलेटिव के बीच में हो गया था। दोनों फैमिली के बीच में काफ़ी तनावपूर्ण सिचुएशन हो गई थी। इस वजह से ब्राइड की फैमिली ब्रेक द आइस नहीं कर रही थी, बोल नहीं थे, आपस में बातचीत नहीं कर रहे थे, सारे के सारे चुप थे। तो इस तरह से ईडियम फ्रेजेस आएंगे, तो इसके लिए आप प्रिपेयर रहो। उसके बाद सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट से फोर क्वेश्चन आए थे, होमोफोन से थ्री क्वेश्चन आए थे जो कि काफ़ी इजी थे। अब ये होमोफोन क्या होता है, अभी अब ये होमोफोन क्या, होमोफोन का मतलब क्या था, सपोज दो वर्ड है, दोनों प्रोनाउंसिएट करने में सिमिलर होते हैं बट उनके मीनिंग डिफरेंट होते हैं, उनके स्पेलिंग डिफरेंट होते हैं। अब आप देखते हैं इसको भी, ये ज़रा देखो, ये होमोफोन है। होमोफोन से रिलेटेड फिलअप आया था कि I dash that there dash barrier to business in the US. अब देखिए ऑप्शन दिया फ्ली, फ्ली दोनों को प्रोनाउंसिएशन भी सेम है, स्पेलिंग डिफरेंट है बट मीनिंग भी डिफरेंट है। नो, नो यानी जानना और नहीं, दोनों की स्पेलिंग डिफरेंट है, मीनिंग भी डिफरेंट है बट प्रोनाउंसिएशन सेम है। स्टेयर, स्टेयर, यहाँ सीढ़ी की बात हो रही है, यहाँ पे स्टेयर में घूरने की बात हो रही है। पुल, पुल यानी यहाँ पे पुल की बात हो रही है, यहाँ पुल धक्का देने की बात हो रही है। तो ये होमोफोन से रिलेटेड क्वेश्चन था, इनको फिल करना था। तो I dash that there is barrier to business in the US, तो यहाँ पे क्या फिल होगा, सीढ़ी की तो सेंस हो ही नहीं है, पुल की भी सेंस नहीं, फ्ली की भी सेंस नहीं है, तो यहाँ पे नो होगा। I know that, मैं जानता था, there is a no barrier, no barrier मतलब वहाँ पे कोई बाधा नहीं थी, to the business in the US, US में जो बिजनेस है वहाँ पे कोई बाधा नहीं थी। तो यहाँ पे जो आंसर होगा कौन सा होगा, सेकंड वन होगा। तो इस तरह से होमोफोन्स से क्वेश्चन आए थे, जैसे कि यहाँ पे she bought that dash of और dash, she bought two dash of dash from the fruit seller. अब देखिए बहुत ईजी है, किसी भी फ्रूट सेलर, सेलर से आप क्या परचेस करो, फ्रूट ही तो परचेस करोगे। तो होमोफोन देखिए pears, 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 meet, meet, sole, sole, hair, hair. तो यहाँ तो न तो हेयर का कोई सेंस है, ना ही सोल का सेंस है, ना ही मीट का मिलने का भी कोई सेंस नहीं यहाँ पे। तो आप फ्रूट सेलर से क्या पियर्स ना, पी, यही तो फ्रूट ही तो खरीदोगे, यहाँ पे पियर्स नाशपाती की बात हो रही है तो यही तो खरीदोगे। तो सिंपल से यही पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, she bought two pairs of pear from fruit seller. Next पूछा था कि the dash up the bed in the rooms. अब बेड की बात हो रही है तो जाहिर सी बात है, मैं यहाँ पे जाहिर से बेड के साथ हील का कोई सेंस नहीं है, हेयर का भी कोई सेंस नहीं है, और उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी का भी कोई सेंस नहीं है। तो भाई the made मेड यानी जो नौकरानी है बना रही है, made up the beds in in all the rooms. तो ये काफ़ी ईजी है। तो इस तरह से होमोफोन्स आए थे, होमोफोन्स आए थे, उनको फिलअप करना था आपको। तो एक तरह से फिलिंग द ब्लैंक्स ही है और ये बहुत ईजी है, आप आराम से इसको कर लोगे। नेक्स्ट क्या आया था, होमोफोन्स आए, तो ये तो हो गया। नेक्स्ट आया था फिगर ऑफ स्पीच आया था, इससे पाँच क्वेश्चन थे। फिगर ऑफ स्पीच यानी अगर हिंदी में बात हो तो अलंकार, मैंने हिंदी में पढ़ रखा है अलंकार, बट फिगर ऑफ स्पीच से क्वेश्चन आए थे, फाइव क्वेश्चन आए थे। तो ये भी काफ़ी अच्छा टॉपिक है, आपको इसको प्रिपेयर करना पड़ेगा। और सेम मीनिंग एक सेंटेंस दिया है, इस सेंटेंस के बाद चार सेंटेंस दिए हैं और जो सेंटेंस दिया उस उस सेंटेंस जो मीनिंग आ रही है उसी मीनिंग के चारों सेंटेंस में कौन सा एक जो सेंटेंस है उसकी मीनिंग आ रही है, तो ये बताना था। तो ये भाई, तो ये इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना दूँगी किस तरह से पूछा था क्वेश्चन। और करेक्ट ऑर्डर ऑफ सेंटेंस यानी कि जो एरर वाले सेंटेंस जिसमें कोई एरर है या नहीं है, इस तरह के जो सेंटेंस है इससे रिलेटेड पाँच क्वेश्चन थे। ये दोनों मॉडरेट लेवल के थे, ठीक है, ये दोनों मॉडरेट, तो इसको भी आपको पढ़ना पड़ेगा। अब मतलब सेंटेंस के बारे में करेक्ट ऑर्डर फाइंड आउट करना था, meaning meaningful sentence find out करना था कि इसमें एरर है या नहीं है। अगर यहाँ पे जो वर्ब है और जो सब्जेक्ट वर्ब के अकॉर्डिंग सेंटेंस है या नहीं है, तो इस तरह का सेंटेंस था। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सिनोनिम्स देखिए कितना ईजी पूछा था। कैचअप विथ यानी इसका मतलब ये एक तरह का फ्रेजल वर्ब होता है, इसका मतलब होता है किसी से बराबरी करना, मैच करना। तो इस कैचअप विथ का जो सिनोनिम्स हो जाएगा इक्वल हो जाएगा। अरेस्ट का मतलब होता है किसी को भाई गिरफ्तार करना, तो जो ऑप्शन थे उसमें अप्रहेंड हो जाएगा। मर्चेंडाइज का मतलब होता है गुड्स होता है। नेचुरल का मतलब जो भाई जन्मजात हो तो इन्नेंट हो जाएगा, इन्नेंट का मतलब जन्मजात होता है। नोटेबल का मतलब रिमार्केबल होता है जिसको चिन्हित किया जा सके। मिस्टिक मतलब मैजिकल होता है। क्लियर का किसका मतलब नहीं पता होगा, ट्रांसपेरेंट होता है। पुट अप विथ यानी आपको थोड़ा सा फ्रेजल वर्ब भी पढ़ना पड़ेगा, दो फ्रेजल वर्ब पूछें तो टू पुट अप विथ इसका मतलब टॉलरेट होता है। एंटोनिम पूछा था कि थ्रो, भाई फेंक रहे हो तो कैच ही करोगे उसका अपोजिट। फियरलेस मतलब कि आप एकदम बहादुर हो, फिर फियरलेस हो कि आपको किसी के किसी से डर नहीं है, तो उसके लिए डरपोक ही हो, टिमिड होगा। पेनफुल के लिए जैसे, जैसे देखिए यहाँ पे हम इसको क्या कर, पेनफुल क्या है, एक तरह का नेगेटिव सेंस है, दर्द दर्द भरा, तो इसके लिए हमको पॉजिटिव सेंस चाहिए, पॉजिटिव चाहिए एंटोनिम। तो ट्विस्टेड मतलब तोड़ना मरोड़ना होता है, मुड़ा हुआ। ट्रेजेडी मतलब हादसा वगैरह होता है। एग्रीड मतलब दुख दुखी वगैरह होता है। तो ये ये एक दो तीन, तीनों के तीनों नेगेटिव सेंस दे रहे हैं, तो पॉजिटिव क्या होगा, एक ही सेंस एग्रीबल, तो ये क्या होगा, ये सही होगा। लीव देंगे यानी कि स्टे, लीव मतलब और स्टे <laughs> इतना इजी था, ये भी इजी है। और फ्रीज मतलब जम जाना तो भाई थॉ, ये मतलब ये सारे इस तरह के सिनोनिम्स एंड हाँ लेकिन ये भी नहीं है कि अब कंपटीशन बढ़ गया है तो लेवल अप भी हो सकता है तो आप लेवल अप के लिए प्रिपेयर रहो। इडियम फ्रेजेस में क्या क्या था? तो अपेयर इन द नेक यानी ट्रबल और इडियम क्या था? और रॉ डील था holding out on cross our bridge when get to them sit on fences break the ice तो ये सारे इडियम फ्रेजेस थे और इसी टाइप से पूछे गए थे, इसी टाइप से। तो आपको इडियम फ्रेजेस को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना होगा, ठीक? तो ये हमारा एनालिसिस रहा previous year question paper का इंग्लिश का। तो हमें स्ट्रेटजी क्या बनानी है? तो हमें सिंपल स्ट्रेटजी बनानी है, एकदम माइंड मेकअप करके चलना है, हमें टॉपिक वाइज पढ़ना है, टॉपिक वाइज प्रिपेयर करना। अब क्या है कि अब क्वालिटी वाइज पढ़ना है, क्वांटिटी वाइज टाइम को क्वालिटी वाइज यूटिलाइज करना है कि अगर हम आ, हम आज हम जो पढ़ेंगे इनडायरेक्ट डायरेक्ट पढ़ेंगे, इनडायरेक्ट डायरेक्ट पूरी अच्छे से पढ़ लेंगे ताकि इनडायरेक्ट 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 से क्वेश्चन है तो हमारा सही हो। हाँ, एक टॉपिक उठाओ ईडियम फ्रेजेस, उसको कवर कर लो कि ईडियम फ्रेजेस कोई आएगा तो हम करेक्ट करें। वंस फॉर सब्सटीट्यूशन। अब एक और बात, जिससे ज़्यादा क्वेश्चन आया उसको आप पहले उठाओ। जैसे फिगर ऑफ स्पीच से ज़्यादा क्वेश्चन आया तो आप उसको पढ़ लो पहले, फिर हो आप ईडियम फ्रेजेस पढ़ लो, उससे ज़्यादा क्वेश्चन आया। फिर उसके बाद से एंटोनिम सिनोनिम साथ ही साथ प्रिपेयर कर रहे हो, क्योंकि एंटोनिम सिनोनिम एक दिन की बात है नहीं कि एक दिन आपका प्रिपेयर हो जाए। आप twenty twenty question words daily का डेली प्रिपेयर करो, दोनों सिनोनिम्स एंटोनिम्स। अगर आप सिनोनिम्स पढ़ो तो साथ ही साथ एंटोनिम सिनोनिम दोनों साथ ही साथ तैयार होता रहता है। तो जिसके भी क्वेश्चन ज़्यादा आए हैं उस उसका ज़्यादा प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो इस तरह से आपका प्रिपेयर हो जाएगा। और ये इस एग्ज़ाम के लिए इस तरह का इस तरह की स्ट्रेटजी बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि हम तीन घंटा इंग्लिश पढ़ेंगे और एक घंटा रीडिंग करेंगे, एक घंटा एरर डिटेक्शन पढ़ेंगे and then sectional text test लगाएंगे, वो वेस्ट ऑफ टाइम है। ये सारी चीज़ें बैंकिंग एसएससी के लिए ठीक ठाक है, बट इसके लिए मुझे तो नहीं लग रहा है कि ये सही है। इसके लिए सिर्फ ये सही है कि आप रीडिंग, अगर जिनका इंग्लिश बहुत ही वीक है तो वो रीडिंग करें, बट स्टोरी बेस्ड रीडिंग करें। आप एडिटोरियल बिल्कुल मत पढ़ो, वरना एडिटोरियल आपके लिए बिल्कुल बेनिफिशियल नहीं है इस एग्ज़ाम के लिए। अगर आप किसी और एग्ज़ाम बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हो साथ ही तो एडिटोरियल पढ़ो। इस एग्ज़ाम के लिए सिंपल सा है, आप टॉपिक उठाओ, इडियम फ्रेजेस पढ़ डालो, डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ डालो, फिगर ऑफ स्पीच पढ़ डालो, हाँ इसकी प्रैक्टिस कर डालो, एरर की प्रैक्टिस कर जा रहे हो, रूल्स वगैरह थोड़ा सा रूल्स अगर पढ़ लो एंड then उसकी प्रैक्टिस कर डालो एरर की, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसको दे इसको टैकल करना है, ठीक है। तो ये रहा आज का हमारा वीडियो। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ मेरे वीडियो को शेयर करें।